हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी धनु राशि है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा कि 16 दिसंबर 2023 की बड़ी भविष्यवाणी, तो ये 16 दिसंबर की क्या भविष्यवाणियां हैं, क्या आपके जीवन में घटित होने वाला है, इसे हम जानेंगे। आपको क्या शुभ परिणाम मिलने वाले हैं और क्या सावधानी रखनी है, ये भी हम जानेंगे। साथ में हम एक विशेष चर्चा करने वाले हैं, बहुत महत्वपूर्ण चर्चा है, उसे जरूर सुनिएगा, क्योंकि वो आपके मन, मन में उठ रहे प्रश्नों का जवाब मिलने वाला है। और साथ में हम उपाय भी जानेंगे जिन्हें करने से आपके जीवन में ये जो स्थितियां ग्रहों की बन रही हैं, इससे आपको लाभ प्राप्त हो सकेगा। तो एक भी और भी महत्वपूर्ण बात है कि एक बड़ा ही दिव्य राजयोग बनने जा रहा है, उसका क्या प्रभाव आपके जन्म कुंडली के अनुसार आपको प्राप्त होगा, ये भी हम जानेंगे। तो प्रिय दर्शकों, 16 दिसंबर को सूर्य अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। अभी तक मंगल की राशि वृश्चिक राशि में गोचर कर रहे थे, अब देवगुरु बृहस्पति की राशि धनु राशि में गोचर करेंगे। और जैसे ही ये 16 दिसंबर को धनु राशि में गोचर करेंगे, वैसे ही देवगुरु बृहस्पति के साथ ये नवम पंचम राजयोग में आ जाएंगे। और नवम पंचम राजयोग बड़ा ही दिव्य माना जाता है और धनु राशि वालों के लिए और भी ज़्यादा दिव्य होने वाला है। अब इसे मैं बहुत अच्छा क्यों कह रहा हूँ, इसका कारण यह है कि देवगुरु बृहस्पति एक तो अपनी मित्र की राशि मंगल राशि मंगल के राशि में गोचर कर रहे हैं, और दूसरी बात कि देवगुरु बृहस्पति की राशि में ही सूर्य गोचर कर रहे हैं और इन्हीं से नवम पंचम राजयोग में आ रहे हैं। इसीलिए बहुत विशेष राजयोग बन जा रहा है और इसका रिजल्ट बहुत श्रेष्ठ मिलने वाला है। तो आइए हम समझ लेते हैं कि आपके जीवन में इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है, क्या आपके जीवन में बदलाव आने वाले हैं। तो 16 दिसंबर से आपके जीवन में यदि अभी तक मानसिक टेंशन बना हुआ था, यदि मानसिक टेंशन से बहुत ज़्यादा आप पीड़ित थे, आपका मन बहुत ज़्यादा विचलित था, तो अब आपके मन को शांति मिलने वाली है, आपका टेंशन अब दूर होने वाला है। यदि आपके मान सम्मान में कहीं ना कहीं देखा जाए तो कमी थी, मान सम्मान जितना आपको मिलना चाहिए उतना नहीं मिल पा रहा था, तो अब आपका मान सम्मान भी बढ़ने वाला है। इसके अलावा देखा जाए तो यदि आपके मैरिज लाइफ में समस्याएं थी, आपस में वाद विवाद की स्थिति बन रही थी, कलह का माहौल बना हुआ था, बेवजह की बातों को लेकर लड़ाई झगड़े होते रहते थे, तो अब शांति होने वाली है और प्रेम व्यवहार बढ़ने वाला है आपस में। और इसके अलावा देखा जाए तो जो लोग व्यापारी हैं तो व्यापारी वर्ग को भी अब लाभ मिलने वाला है। जो व्यापारी हैं उनके जीवन में धन की वृद्धि और व्यापार की वृद्धि देखने को मिलने वाली है। और पार्टनरशिप में भी यदि आप व्यापार कर रहे हैं तो आपके लिए ये समय बहुत अच्छा कहा जा सकता है। इसके अलावा देखा जाए तो डेली इनकम में भी वृद्धि होने वाली है। जो लोग डेली इनकम करते हैं उनको भी विशेष लाभ होने वाला है और खासकर व्यापारियों के लिए ये समय बहुत बेहतर कहा जा सकता है। और आपके जीवन में यदि उलझन की स्थिति बनी थी तो उससे भी छुटकारा मिलने वाला है। इसके अलावा देखा जाए तो जो लोग संतान की इच्छा रखते हैं, जिनको संतान की प्राप्ति का योग बना हुआ था पर अभी तक संतान की प्राप्ति नहीं हुई थी, उनको भी अब संतान की प्राप्ति होने की स्थिति बनेगी। इसके अलावा बहुत महत्वपूर्ण ये है विद्यार्थियों के लिए, विद्यार्थियों को यदि मेहनत आप कर रहे हैं, आप एक विद्यार्थी हैं और आप मेहनत कर रहे थे, अभी तक रिजल्ट नहीं मिल रहा था, तो ये इस समय आपको रिजल्ट मिलने की स्थिति देखने को मिलेगी। और साथ में बैंक बैलेंस में भी वृद्धि होने वाली है। अर्थात बैंक अब कहा जाए कि आय और बैंक बैलेंस, आय का मतलब ये है कि पैसा आया परंतु रुका नहीं, और बैंक बैलेंस में वृद्धि का मतलब क्या है कि अब आएगा और रुकेगा भी, बैंक बैलेंस में बढ़ेगा तभी जब रुकेगा। तो कहा जाए तो आपके बैंक बैलेंस में वृद्धि होने वाली है। और जो लोग इन्वेस्टर हैं, अर्थात आप कहीं भी अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो अब आने वाला समय आपके लिए ये बेहतर रहने वाला है। आप यदि इन्वेस्ट करते हैं और आपको नुकसान हो रहा था बहुत ज़्यादा, आपने कहीं इन्वेस्ट किया था पैसा फंस गया था, या आप जैसे बहुत लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं या तो कॉइन वगैरह अलग-अलग होते हैं जो वहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं, अलग-अलग जगह लोग अपने हिसाब से मार्केट में इन्वेस्ट करते रहते हैं। तो यदि कहीं भी आप इन्वेस्ट करते हैं पैसा और यदि आपको नुकसान हो रहा था, आपको उतना प्रॉफिट नहीं मिल रहा था या आपका पैसा फंस गया था या डूब गया था, तो अब संभावनाएं ऐसी आने वाली ग्रह स्थितियां बन रही हैं कि आपको लाभ मिल सकता है। इसके अलावा महत्वपूर्ण बात क्या है कि भाग्य, यदि अभी तक ऐसी स्थिति थी कि आप कोई काम करते थे और उसमें सफलताएं नहीं मिल रही थी, तो अब आप जो काम करेंगे उसमें सफलताएं मिलने वाली है, क्योंकि अब भाग्य भाव भी आपका मजबूत होने जा रहा है और भाग्य का साथ मिलेगा, तो फिर आपके बिगड़े हुए काम बनने लगेंगे। तो प्रिय दर्शकों, ये लाभ थे परंतु अब महत्वपूर्ण हम चर्चा करेंगे, उसको जरूर सुनिएगा, क्योंकि ये बातों को समझना जरूरी है, तभी आप समझ पाएंगे कि आगे क्या कैसा होना है। अब ये थी स्थितियां कि क्या ग्रह आपको देने वाले हैं, परंतु अब यह जानना जरूरी है कि सावधानियां क्या रखनी हैं। तो सावधानी के रूप में आपको अपने विपरीत का सम्मान करना है, अपने लाइफ पार्टनर का सम्मान करना है, जिससे आपकी मैरिज लाइफ बेहतर रहेगी। इसके अलावा आपको कोई भी निर्णय लेते समय जोश में आके काम नहीं करना है, होश के साथ सोच समझ के ही आपको निर्णय लेना चाहिए। साथ में कर्म करने से पीछे ना हटें, कर्म करना बेहद जरूरी है। और झूठ का सहारा लेना, गलत रास्ता अपनाना अपने प्रॉफिट के लिए या किसी भी तरह, यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको फायदे के जगह नुकसान हो सकता है। तो ये थी सावधानियां। अब हम विशेष जो चर्चा करने वाले हैं उसको सुनना बहुत जरूरी है। आइए समझ लेते हैं। अब विशेष चर्चा हम ये करने वाले हैं कि अब जैसे बहुत लोगों के प्रश्न होते हैं, आपने कभी कमेंट में भी पढ़ा होगा या आपके मन में भी ये प्रश्न कभी न कभी उठा होगा कि अभी जैसे आपने थंबनेल में पढ़ा कि 16 तारीख की बड़ी भविष्यवाणी, और बहुत सारी ऐसी वीडियो इस चैनल में भी आप हमारे चैनल में और अन्य चैनलों में भी देखते होंगे कि ऐसा होने वाला है, आपके लाइफ में बड़ा परिवर्तन होगा, चमत्कार हो जाएगा, अब सब कुछ बढ़िया हो जाएगा, ऐसा होगा वैसा होगा, परंतु होता कुछ नहीं। ऐसा आपके मन में तो जरूर कभी ना कभी उठा होगा कि हम हर दिन कोई ना कोई वीडियो देखते हैं और बताया जाता है कि बहुत अच्छा हो रहा होने वाला है, ये ग्रह बदला, ये वक्री हुआ, मार्गी हुआ, पर कुछ हुआ नहीं। यहाँ समझने वाली बात क्या है, अब जैसे मैंने आपको ये बताया कि ये रिजल्ट, परंतु ये किसका प्रभाव था, ये गोचर का प्रभाव था, गोचर का रिजल्ट था। परंतु आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थितियां क्या है, वो कहीं पीड़ित तो नहीं, कहीं वो नीच अवस्था में तो नहीं, कहीं अंश बल से कमजोर तो नहीं, कहीं वो त्रिक भाव में तो नहीं बैठे हैं। और इसके अलावा कहीं अब जैसे आपकी जन्म कुंडली में कोई राजयोग ही निर्माण हो रहा है, उसमें कहीं राहु और शनि जैसे ग्रहों की दृष्टि तो नहीं, क्योंकि जब इनकी दृष्टि हो जाती है तो वो राजयोग भी कहीं ना कहीं रिजल्ट पूरी तरह नहीं दे पाता है, मतलब भंग हो जाता है। और यही कारण होता है कि फिर आप सुनते हैं कि हमारी यदि ऐसा ऐसी स्थिति हो तो ये राजयोग बनता है, और जिसके कुंडली में ये राज हो योग बना हो उसको ये बेनिफिट मिलते हैं, पर आपको नहीं मिलता है। तो इसी तरह समझना जरूरी है कि आपकी महादशाएं, अंतर्दशाएं, प्रत्यंतर दशा, सूक्ष्म दशा, प्राण दशा, योगिनी दशा, अन्य दशाएं जो भी हैं, तो ये सभी दशाओं को समझना, ग्रह स्थितियों को समझना यदि जन्म कुंडली में और गोचर में दोनों जगह स्थितियां बेहतर हैं तो फिर आपको रिजल्ट ये मिलेंगे, परंतु दोनों में से कहीं भी कमजोर है तो फिर उतना रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। रिजल्ट का जो परसेंटेज होगा उसमें काफ़ी हद तक कमी हो जाती है और कई बार बहुत कम मिलता है, जिससे हमको लगता है कि ये रिजल्ट हमें नहीं मिला है। और फिर दशा जैसे मैंने बताया उसको भी देखना, और साथ में ये भी देखना कि ये जो ग्रह योग बना रहा है ये आपके लिए कारक है या कारक है, और आपकी जन्म कुंडली में इनका जो संबंध है, अब जैसे नवम पंचम राजयोग सूर्य और देवगुरु बृहस्पति बना रहे हैं, तो ये जो है तो ये इनका जो है तो क्या संबंध है और इनके ऊपर किसकी दृष्टि है, तो ये सब चीज़ें देखना बेहद ज़रूरी होती हैं। और भी महत्वपूर्ण बातें होती हैं जिन्हें देखना चाहिए, उसके बाद ही हम निर्णय ले सकते हैं कि हाँ ये रिजल्ट पूरी तरह आपको मिलेंगे कि नहीं। अब संभव है कुछ लोग पहले ही छोड़ के चले गए होंगे, उनको ये बातें मालूम नहीं पड़ेगी और फिर कुछ न कुछ कमेंट करेंगे कि नहीं ऐसा हुआ नहीं, वैसा हुआ नहीं। इसीलिए आपको मैं यही सलाह देना चाहूँगा कि आप दस चैनल मत देखिए, एक चैनल देखिए या जो भी निश्चित कर लीजिए कि एक चैनल या दो चैनल, तो उस चैनल की सभी वीडियो देखिए और जो भी वीडियो देखिए पूरा वीडियो देखिए। समय ना हो तो बाद में देखिए, वो ज़्यादा बेहतर है, परंतु जब देखिए तो पूरा वीडियो देखिए और समझिए, तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा। अब प्रिय दर्शकों, हम उपाय की बात कर लेते हैं। तो उपाय की बात करें तो उपाय के रूप में भगवान सूर्य को अर्घ देना है। सूर्य अर्घ की विधि आपको पता है, एक जल ताम का लोटा हो उसको लेना, उसमें जल लेना है और रोली लेना है, चावल और लाल फूल, ये तीन चीज़ें डाल के अर्घ देना है। तीन बार अर्घ देना है, मतलब आपने जल छोड़ा, रोका, ऐसे करके तीन बार, और उस जल को अपने मस्तक में लगाना है। और बड़ों का सम्मान करें, अपने पिता का आशीर्वाद लें। और साथ में अब कुछ लोगों का प्रश्न हो सकता है जिन जिनके पिता नहीं वो क्या करें, वो मन ही मन प्रणाम कर लें और जो भी बड़े हों उनका आशीर्वाद लें। इसके अलावा आप हल्दी का चंदन लगा सकते हैं और भगवान नारायण का जो है तो जो भी मंत्र बनता हो उसका भी जप कर सकते हैं या भगवान नारायण की आराधना कर सकते हैं। तो ये करने से, और एक बात और, आपको सूर्योदय से लेके सूर्य अस्त के बीच में सोना नहीं है। सूर्योदय जैसे सुबह हुआ उस समय आपको सोना नहीं, उससे पहले उठ जाना है और फिर जब सूर्य अस्त हो जाए उसके बाद ही सोना है, दिन में नहीं सोना है। इस बात का भी ध्यान रखें। और ये नियम हमेशा आपको पालन करना चाहिए, क्योंकि दिन में सोने से लक्ष्मी की हानि होती है और भी कई समस्याएं बनती हैं, इसलिए रात्रि में सोना चाहिए। अब संभव है कुछ लोगों का प्रश्न हो सकता है कि जिनकी ड्यूटी ही रात में होती है तो उनको दिन में सोना पड़ता है।
यही तो कलयुग है। आज सब कुछ उल्टा होने लगा है, जिससे समस्याएं, आप कहेंगे कलयुग के पहले क्या रात्रि में कोई काम नहीं करता था, करते थे। तो यही तो दुष्परिणाम फिर हमको मिलता है जीवन में। तो इस चीज़ को समझे। अब ड्यूटी है तो क्या करेंगे, मजबूरी है आपकी, परंतु प्रयत्न करें कि ना सोएं तो बेहतर है। कमेंट में जय सूर्यदेव लिखना है, और लिखना नहीं है खाली, आपको यदि एक बार दो बार लिख रहे हैं, दस पचास बार सौ बार बोलना है। लिखने का, कहने का मेरा कारण यही होता है कि आप स्मरण भी कर लें, क्योंकि बाद में समय मिले ना मिले, इसी समय कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।